Hello दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल तैयारी जीत में। आज हम देखने वाले हैं कक्षा छवीं के विषय सामाजिक विज्ञान हिंदी माध्यम अर्धवार्षिक मूल्यांकन प्रश्न पत्र दो हज़ार बाईस तेईस के पूरे हल को। यहाँ पर इस वीडियो में तीन घंटे का आपको समय मिलेगा। यहाँ पर पेपर को हल करने के लिए यहाँ पर अपनी जानकारी आपको अच्छे से भर देनी है और यहाँ पर अगर आपको अच्छे से नहीं आती है तो आप अपने टीचर की यहाँ पर मदद ले सकते हैं। क्वेश्चन आपके यहाँ पर बाईस रहने वाले हैं। समय अवधि आपको यहाँ पर तीन घंटे की मिलेगी। पूर्णांक आपको पचास नंबर का देखने के लिए मिलेगा। यदि आप अच्छे से इन क्वेश्चनों को याद करके जाते हैं तो आपके पचास में से पचास नंबर आपके आने वाले हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। इसमें हम पहले वाले एक से लेकर दस तक के क्वेश्चनों को पिछले वाले वीडियो में देख चुके हैं। यदि आपने नहीं देखा है तो वीडियो का लास्ट है यहाँ पर, जो अंत में आपको इसका मिल जाएगा वीडियो, तो उसको क्लिक करके आप या फिर प्ले करके एक साथ में आप देख लेना, तो उसके एक के दस तक के आंसर हो जाएंगे। तो इसमें हम देखने वाले हैं ग्यारह से आगे के। तो आइए शुरू करते हैं। तो ये देखिए हमारा यहाँ से ये क्वेश्चन, ये रहा हमारा ग्यारहवां क्वेश्चन। तो ग्यारह से लेकर आगे तक के हम आंसर देखने वाले इस वीडियो में। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ जो बेल आइकन है उसे ऑन कर लीजिएगा। तो यहाँ पर लिखा है लघु उत्तरीय प्रश्न ग्यारह से लेकर बीस तक का हल करेंगे हम। तो यहाँ पर लिखा जॉब कार्ड, यहाँ पर लिखा जॉब कार्ड बनवाना, राशन, यहाँ पर राशन का वितरण करना, कानून का पालन करना, ये उपयुक्त कार्यों को यहाँ पर इस तालिका में आपको बांट कर रखना है। तो देखिए यहाँ पर लिखा उचित मूल्य की दुकान, तो जो उचित मूल्य की दुकान होती है वो कौन सी होती है, राशन का वितरण करती है। यहाँ पर लिखा है देखिए ग्राम पंचायत, नगर पालिका, नगर निगम क्या करती है, यहाँ पर जॉब कार्ड बनवाती है जो मनरेगा के अंतर्गत आते हैं। और यहाँ पर कानून व्यवस्था कौन बना के रखता है, तो पुलिस थाने द्वारा जो कर्मचारी होते हैं वो कानून की व्यवस्था बनाए रखते हैं। तो इसको आप अच्छे से वितरण कर दीजिएगा, ये तालिका आपकी कंप्लीट हो जाएगी। अच्छे से इसको याद कर लीजिएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन लिखा है हमारा, देखिए अगला क्वेश्चन है आप जिस गांव, यहाँ पर ग्राम गांव में रहते हैं वहाँ किस प्रकार की स्थानीय सरकार है, उसके कोई दो कार्य आपको बताने हैं। तो देखिए हम जिस, यहाँ पर ये लिखा है, देखिए हम लिखा है, अच्छे से पढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए ये लिखा है हम हम जिस गांव में रहते हैं वहाँ पंचायत सरकार है, उनके क्या क्या कार्य हैं, तो पहला कार्य है सड़क बनवाना, दूसरा है तालाब का निर्माण करवाना। तो ये हमारे उनके कार्य हो जाएंगे। तो ये आपको अच्छे से इनको लिख लेना है। ये आपका गांव में भी होता है और ये आपका शहर में भी यहाँ पर करवाए जाते हैं निर्माण। इसके बाद क्वेश्चन नंबर तेरह देखेंगे हम। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर बारह, यहाँ पर देख लिया था हमने। यहाँ पर देखिए ये क्वेश्चन नंबर बारहवां का देख लिया हमने। तो अब क्वेश्चन नंबर तेरह देख लेते हैं यहाँ पर, तो अच्छे से देखिएगा। ये बारहवें का हमने देख लिया, यहाँ पर ये देख लिया आंसर, यहाँ पर अच्छे से नहीं दिख रहे थे इसलिए दोबारा से लिखा। तो ये क्वेश्चन नंबर तेरह है, देखिए क्या क्या है इसमें। लिखा है बैंक धन का लेन देन किस प्रकार करती है, यहाँ पर ये देखना है। तो देखिए यहाँ पर अच्छे से देख लेते हैं जूम करके, तो और सुनते गए यहाँ पर तो अच्छे से लिखेंगे। बैंक धन का लेन देन नगद, प्रीपेड कार्डों की सहायता से या मदद से या ए टी एम की सहायता से करती है। ठीक है, तो यहाँ पर अगर आपको अच्छे से नहीं दिख रहा है तो मैं यहाँ पर दूसरे कलर से आपको यहाँ पर लिख के दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए ऊपर आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर बैकग्राउंड में पीला कलर होगा और यहाँ पर लाल वर्डों से आपको यहाँ पर दिख रहा होगा बैंक का यहाँ पर ये वाले क्वेश्चन का आंसर, यानी क्वेश्चन नंबर तेरह का आंसर आपको इस डिस्प्ले पर दिख रहा है, तो लिख लीजिए अच्छे से। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, आशा है आपने लिख लिया होगा। तो क्वेश्चन नंबर देखते हैं चौदह क्या दिया गया है, इसको देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर चौदह दिया गया है यहाँ पर कि संकेत दिए गए हैं, संकेत चिन्ह बनाइए, रेलवे स्टेशन, पक्की सड़क और पुल। तो इनको हमें अच्छे से बनाना है। देखिए यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर लिखा है रेलवे स्टेशन, तो रेलवे स्टेशन का कुछ इस प्रकार से आपको चित्र बनाना है। इसके बाद पक्की सड़क का इस प्रकार से बनाएंगे, दो लाइनें हैं। इसके बाद आपको पुल है वो इस प्रकार से बना लेना है। तो यहाँ पर ये चित्र आप कंप्लीट कर लेंगे। ये देख लीजिए अच्छे से, ये दूसरे दूसरे कलर से कर देते हैं। यहाँ पर देखिए यहाँ पर ये इस प्रकार से बना हुआ है, अच्छे से दिख रहा होगा आपको जिस प्रकार से बना हुआ है। तो देख लीजिए आंसर अच्छे से इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर देखते हैं पंद्रह। हमारा यहाँ पर पंद्रह क्वेश्चन दिया गया है, एक चित्र बनाया गया है। देखिए यहाँ पर, तो यहाँ पर लिखा है दिए गए रेखा चित्र को देखकर निम्न प्रश्नों के उत्तर देना है। देखिए क्या क्या देना है यहाँ पर देखते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे, ये देखिए यहाँ से ये कुआं है आपका और ये दुकान है। तो यहाँ पर अच्छे से देख लीजिए कौन कौन है। ठीक है, तो यहाँ पर क्वेश्चन देख के फिर देखते हैं। देखिए यहाँ पर पहले अच्छे से थोड़ा चित्र देख लीजिए कौन क्या है। ये दुकान है आपकी, ये कुआं है, ठीक है, यहाँ पर ये कुआं है, ये उद्यान दिया गया है आपका। और इसके बाद देखिए यहाँ पर ये कुछ चीज़ें दी गई हैं ए बी सी डी। इसके बाद आपका यहाँ पर देख लीजिए ये फूड दिया है और यहाँ पर ये खेत, ये पेड़ दिया गया है और यहाँ पर कुछ दिया गया है। तो यहाँ पर ये चित्र में आपको अच्छे से दिखेगा वहाँ पर। तो देखिए क्वेश्चन क्या दिया अच्छे से देखते हैं। तो क्वेश्चन लिखा है आपका, देखिए विद्यालय से खेल का मैदान किस दिशा में है। तो विद्यालय आपको यहाँ पर दिखना चाहिए कि विद्यालय कहाँ है। तो विद्यालय आपका कहाँ है, देखिए यहाँ पर दिखा देते हैं। ठीक है, यहाँ पर पहले आंसर पढ़ लेते हैं क्वेश्चन के साथ में। तो देखिए यहाँ लिखा है विद्यालय से खेल का मैदान उत्तर दिशा में है। तो खेल का जो मैदान है, खेल का मैदान वो किस दिशा में आपका, देखिए विद्यालय से किस दिशा में है, तो उत्तर दिशा में है। तो देखिए ऊपर की ओर होगा। तो यहाँ पर देखेंगे अच्छे से, तो इसका आंसर करते चलिएगा, ये आपको चित्र में दिख जाएगा। यहाँ पर थोड़ा अच्छा नहीं दिख रहा है इसलिए आंसर देखते चलिएगा। इसके बाद अगला लिखा है शीला के घर से यहाँ पर फलों उद्यान किस दिशा में है, तो यहाँ पर है पूर्व दिशा में है। किस दिशा में है, पूर्व दिशा में है। तो अच्छे से देखते चलना है, इसके आंसर नोट डाउन करते चलिएगा। इसके बाद लिखा है विकास के घर से दुकान किस दिशा में है, तो दिशा यहाँ पर लिखा है दुकान किस दिशा में है, तो दुकान की दिशा ध्यान रखेंगे पश्चिम में। दुकान किस दिशा में है, पश्चिम में। अगला लिखा है हमारा क्वेश्चन नंबर सोलह, तो इसको भी देख लीजिए अच्छे से, ये वाला अच्छे से याद कर लीजिएगा। प्रकृति से प्राप्त कोई तीन उपहारों के नाम लिखना है। पहला है प्रकृति से प्राप्त तीन उपहार निम्न हैं। जल है, हमें जल भी प्रकृति से मिलता है, हवा भी मिलती है और पेड़ पौधे भी यहाँ पे पेड़ पौधे भी हैं तो हमें प्रकृति से मिलते हैं। तो ये आपके तीनों आंसर हो जाएंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन दिया है, इनको देख लीजिए। अब यहाँ पर हमें क्या है, एक तालिका दी गई है, इसमें इनको छांट कर लिखना है। तो देखिए क्या क्या दिया है। तो यहाँ पर लिखा है प्राकृतिक गैस, बायोगैस, विद्युत ऊर्जा, पेट्रोलियम, सौर ऊर्जा और कोयला। ये आपको तीनों दिए गए हैं। यहाँ पर ऊर्जा के उपयुक्त संसाधनों की दी गई तालिका में भरना है। तो देखिए क्या क्या दिया है, यहाँ पर है अनवीनीकरण और यहाँ पर है नवीनीकरण। तो अनवीनीकरण क्या होते हैं, जो एक बार आपके ख़त्म हो जाते हैं तो उन्हें दोबारा से नहीं बना सकते हैं। तो इसमें कौन कौन सी आती हैं आपकी गैस, जो आपकी एक बार ख़त्म हो जाती है तो दोबारा से आप कभी भी नहीं बना सकते हैं क्योंकि ये ज़मीन से निकलती है। इसके बाद पेट्रोलियम जो होती है वो भी आपकी गैस के ही अंतर्गत आती है, यानी पेट्रोल। इसके बाद कोयला, तो ये भूमि से निकलने वाली चीज़ें हैं। ये हमारी क्या है, यहाँ पे अनवीनीकरण स्रोत है, यानी इन्हें दोबारा से नहीं बनाया जा सकता, एक बार ख़त्म हो जाए। इसके बाद सूर्य ऊर्जा, यानी जो सूर्य से ऊर्जा है वो हमेशा आपको यहाँ पर नवीनीकरण है क्योंकि कभी ख़त्म नहीं होती। यदि सुबह होगी तो फिर दोबारा से आ जाती है और रात होती है तो चली जाती है। तो ध्यान रखना सौर ऊर्जा आपकी कभी समाप्त नहीं होती। बायोगैस ये भी कभी समाप्त नहीं होती आपकी, और विद्युत ऊर्जा है तो ये भी आपकी कभी समाप्त नहीं होती है। तो ये नवीनीकरण है, इन्हें दोबारा से बनाया जा सकता है और इन्हें दोबारा से नहीं बनाया जा सकता समाप्त होने के बाद। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखेंगे हमारा अठारह। तो ये दिया गया है क्वेश्चन नंबर अठारह, इसको देख लीजिए। वनों का संरक्षण क्यों आवश्यक है, कोई तीन कारण बताने हैं। तो आइए इसका आंसर देखते हैं। क्वेश्चन ये रहा हमारा इसका आंसर। वनों की कमी के कारण भूमि अपरदन, बाढ़, सूखा जैसी समस्याएं उत्पन्न हो रही हैं। इस कारण हमें वनों का संरक्षण है करना चाहिए। ठीक है, कारण कौन कौन से है, ऑक्सीजन की कमी पूर्ति के लिए, वर्षा के लिए और सूखा, यहाँ पर सूखा से बचने के लिए हमें वनों का संरक्षण करना जरूरी है। तो ये आपके आंसर हो जाएंगे, अच्छे से इसको याद कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर अठारह है ये। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर अगला क्वेश्चन नंबर दिया है उन्नीस। तो ये दिया गया क्वेश्चन नंबर उन्नीस, इसको देख लेते हैं अच्छे से। तो यहाँ पर लिखा ऊंचाई पर रहने वाले लोगों का भोजन किस प्रकार का होता है, तो इसको भी देख लेते हैं। तो ये देखिए ये रहा, जैसे जैसे हम पृथ्वी की सतह से ऊपर जाते हैं तापमान कम होता जाता है, इसलिए ऊंचाई पर रहने वाले लोग कम तापमान पर पकने वाले भोजन यहाँ पर रखते हैं। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा, क्योंकि आप जैसे जैसे ऊपर जाएंगे तो वहाँ पर क्या है, तापमान है वो कम होता जाता है यहाँ पर, और वायुमंडलीय दाब है वो भी कम होता जाता है। तो खाना पकाने में बहुत ही समस्या होती है, इसलिए वहाँ पर जल्दी पकने वाले खाना को यहाँ पर रखा जाता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर हम देख लेते हैं बीस को। तो क्या दिया गया क्वेश्चन नंबर बीस, तो ये देख लीजिए क्वेश्चन नंबर बीस है हमारा। अगर आप किसी पहाड़ी इलाके की यात्रा पर जा रहे हैं तो वहाँ कौन कौन सी आवश्यक सामग्रियाँ साथ ले जाएंगे। तो यहाँ पर लिखा है यदि आप, यदि हम या आप पहाड़ी, यहाँ पर लिखाना था पहाड़ी लिखना था, पहाड़ी इलाके पर जा रहे हैं तो आपके पास यानी हमारे पास यहाँ पर स्वेटर, बॉडी वार्मर, ये वार्मर लिखा है यहाँ पर, वार्मर, मफलर आदि होना चाहिए एवं खाने पीने की पर्याप्त सामग्री होनी चाहिए। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ से लिखेंगे, यहाँ से या इतना काट सकते हैं, इतना नहीं लिखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं। यहाँ लिखेंगे हमारे पास, हमारे पास स्वेटर, बॉडी वार्मर, मफलर आदि होना चाहिए एवं खाने पीने की पर्याप्त सामग्री होनी चाहिए। तो यहाँ से भी लिखेंगे तो भी आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा दिया गया है यहाँ पर, देखिए अच्छे से। तो ये क्वेश्चन नंबर हमारा कितना है, ये क्वेश्चन नंबर इक्कीस है। तो अच्छे से देख लीजिए इसको। तो यहाँ लिखा है, यहाँ पर लिखा पर्वतीय क्षेत्रों के, यहाँ पर यहाँ पर लिखा आवासों की विशेषताएं। तो क्या क्या विशेषताएं हैं इसको देख लीजिए। तो ये रही हमारी विशेषताएं इनकी, पर्वतीय क्षेत्रों की विशेषताएं। ये आवास, यहाँ पर लिखा ये आवासीय क्षेत्र, आवासीय क्षेत्र बहुत ठंडे होते हैं। यहाँ तेज़ ठंडी हवाएं चलती हैं। यहाँ कुछ क्षेत्रों में बर्फबारी भी होती है, यानी बरसात के रूप में बर्फ़ यहाँ पर गिरती है। तो ये क्वेश्चन नंबर हमारा इक्कीस है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर हमारा लास्ट है ये बाईस, तो इसको भी आप अच्छे से याद कर लीजिएगा। यहाँ पर थोड़ा मैं पढ़ के दिखा देता हूँ। मानचित्र के विभिन्न घटक कौन कौन से हैं उनका वर्णन आपको करना है। तो ये हमारा क्वेश्चन देखते हैं हम, इसका आंसर देखिए यहाँ पर जूम कर देते हैं तो अच्छे से दिखेगा। तो इसके नींद यहाँ पर लिखेंगे, मानचित्र के तीन घटक होते हैं। पहला है दूरी, दिशा और प्रतीक। तो अच्छे से इनको सुनते चलिएगा और लिखते चलिएगा। दूरी क्या होती है? मानचित्र एक द्विआयामी रेखांकन होता है। यह पूरे विश्व का विश्व या उसके किसी भाग को कागज़ के छोटे से टुकड़े पर दिखाता है। तो यहाँ पर इसका आंसर मैं ऐसा करता हूँ कि यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, तो अच्छे से आप इसको अच्छे से देख लीजिए और ये अच्छे से लिख लीजिएगा, तो ये आपका कंप्लीट आंसर हो जाएगा। इस वाले वीडियो का यदि आपने पहला वाला भाग नहीं देखा है तो इस वीडियो के लास्ट में मैं यहाँ पर लगा दूंगा आपको, तो इसका फर्स्ट आपका पार्ट आपको मिल जाएगा। तो ये वीडियो हमने फर्स्ट और सेकंड दो पार्टों में कंप्लीट कर दी है। ये हमारे टोटल बाईस क्वेश्चनों के आंसर हो चुके हैं। इसके बाद हम देखेंगे जो आपको एडग्रेड पुस्तकें मिली हुई हैं तो उनका हम हल लेकर आएंगे, तो आप उनको अच्छे से भरेंगे तो जो वार्षिक एग्ज़ाम है उनमें आपको इसको क्वेश्चन देखने के लिए मिलते हैं एडग्रेड और लर्निंग आउटकम से, तो उसके क्वेश्चन भी आप अच्छे से करेंगे तो पूरा आपका यहाँ पर जो रिजल्ट है वो अच्छे से रहेगा। तो मिलते हैं अगले वाले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।